4 मई को नगर पालिका नगर पंचायत के चुनाव को लेकर हम जानेंगे रायबरेली में क्या चल रहा है। क्या लगता है अब की बार कमल खिलेगा?
इस बार निश्चित रूप से रायबरेली में भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी ही जीतेगा और कमल खिलेगा, किसी भी कीमत पे कोई रोक नहीं सकता।
9 नगर पंचायत हैं, उनमें क्या रहेगा?
नौ नगर पंचायत की स्थिति में एक दो को छोड़कर मैं सारी नगर पंचायतें हम लोग जीतेंगे।
क्या लगता है पार्टी के अंदर सब सही चल रहा है?
पार्टी के अंदर ठीक है सब। पार्टी के जो निर्णय होते हैं वो सब कार्यकर्ताओं को मानना पड़ता है और मानते हैं। कुछ समय के लिए लोगों के अंदर में हो सकता है कुछ भावनाएं आती हैं, लेकिन एक दो दिन चार दिन के बाद में सारी चीज़ें सब दूर हो जाती हैं और सब लोग संगठन के लिए काम करते हैं। इसलिए भारतीय जनता पार्टी ही जीतेगी। सारे कार्यकर्ता एक मन से काम कर रहे हैं और पूरे मन से काम करके वो प्रत्याशी को जिताने का काम करेंगे, कमल खिलेगा।
हमारे साथ युवा नेता हैं दिगेंद्र जी। जी, क्या कहना है बीजेपी अब की बार कितनी मतलब जहाँ पे
इस बार सर हमारी नगर पालिका, मैं चूँकि नगर पालिका से ही बिलोंग करता हूँ, हमारी नगर पालिका में हम लोग निश्चित रूप से जीत दर्ज करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने बूथ स्तर पर काफ़ी काम कर रखा है पहले से ही।
क्या दिक्कतें आ रही चुनावों को लेकर, क्या मुद्दे लोगों के निकल के आ रहे हैं?
जो पूर्व में काम नहीं हुए उसको हम लोग इस बार करेंगे। इस संकल्प के साथ हम लोग चुनाव में आए हैं।
विपक्ष किस तरीके से हमलावर हो रहा है आप लोगों से?
विपक्ष के प्रत्याशियों की योग्यताएं बहुत कम हैं और हम सभी प्रत्याशियों के अगर तुलना करेंगे तो हमारा प्रत्याशी सबसे योग्य है और शालीन है और जनता तक उसके पहुंच है, आराम से कोई भी उससे मिल सकता है, बात कर सकता है। अन्य प्रत्याशियों में ऐसा नहीं आप हो पाएगा, इसलिए हमें निश्चित तौर पे आशा है और पूर्ण विश्वास है अपने कार्यों पर कि हम लोग जीतेंगे।
हमारे साथ शिवेंद्र सिंह हैं, इनसे बात करेंगे। शिवेंद्र जी, क्या लगता है कि चुनाव जो है बीजेपी कांटे का टक्कर लग रहा है, क्या लगता है?
देखिए, जो नगर पालिका नगर पंचायत के चुनाव है इसमें शहरी मतदाता ज़्यादा रहता है और ऐसा है कि शहरी मतदाता में आप पहले भी देख चुके हैं कि पारंपरिक रूप से भाजपा का वोटर ज़्यादा रहता है। आप रायबरेली की जहां बात कर सकते हैं, रायबरेली में आज की डेट में जो चाहे आप उसको समीकरण कह लीजिए या योग्यता के आधार पर कह लीजिए या किसी भी आधार पर कर लीजिए, नेतृत्व के आधार पर कर लीजिए, योगी मोदी जी के नेतृत्व के आधार पर कर लीजिए, तो हमारा कैंडिडेट बहुत आगे जा चुका है।
मुख्यमंत्री को आना पड़ रहा है, क्या लगता है इसको लेकर?
देखिए, हमारे यहाँ तो आप जानते हैं भारतीय जनता पार्टी के एक लोकतांत्रिक दल है। 1980 में इसकी एक तरह से आप समझिए प्रादुर्भाव हुआ कार्यकर्ताओं के उससे, और आज जो है हम विश्व की सबसे लार्जेस्ट पार्टी है। तो लोकतंत्र के इस पर्व को हम लोग बहुत संजीदा तरीके से लेते हैं। इसलिए देखिए, चाहे वो नगर पालिका का चुनाव हो, नगर पंचायत का चुनाव हो, हम किसी को कम नहीं आंकते, क्योंकि हमारी दो जगह सरकार है, हम डबल इंजन की सरकार को ट्रिपल इंजन बनाने के लिए लक्ष्य को लेकर आगे बढ़ना है। इसलिए और रायबरेली उत्तर प्रदेश का एक सुप्रीम पावर का जिला रहा है, आप भी जानते हैं। तो उसको लोकतंत्र के इस पर्व को योगी जी आ रहे हैं, हम लोग कार्यकर्ताओं में उत्साह है और जो लक्ष्य हम लोगों ने पाँच हज़ार रखा था वो दस हज़ार रख रहे हैं, जीत का अंतर दस हज़ार होगा।
हमारे पास जिला पंचायत सदस्य हैं, क्या लगता है अब की बार जो चुनाव है, चुनाव को लेकर क्या रहेगी बीजेपी का?
अब बीजेपी का आप जानते हैं हमेशा से विकास एक मुद्दा रहा है। पार्टियाँ गुमराह करने का प्रयास करती हैं कि हमने ये विकास किया था, हमने वो विकास किया था, जैसा आप नगर पालिका चुनाव में देख रहे हैं अलग-अलग स्वरूप में। जबकि सच्चाई ये है कि विकास का जो पुलिंदा इस समय बीजेपी ने निखाया है, मतलब आप ग्रामीण स्तर से शहरी क्षेत्रों में देखिए, रायबरेली जैसे ज़िले में जो सीवर की योजना है, दूसरा फेज चल रहा है, दो दो सौ करोड़ का ये दूसरा प्रोजेक्ट है। और उस समय जब सीवर का काम चलता है तो सड़क खोद करके सीवर डाला जाता है, फिर उसके बाद उसको पाट करके सीवर का काम के बाद नए सिरे से सड़कें बनाई जाती हैं। उसको लेकर के विपक्षी पार्टियां, कुछ विपक्षी दल लोगों को गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। सीवर का प्रोजेक्ट बनने के बाद रायबरेली उन बड़े शहरों की सुविधाओं में शुमार हो जाएगा जिनमें सीवरेज व्यवस्था होती है। और धीरे से नगर पालिका के बाद बीजेपी का प्लान इसको नगर पंचायत स्तर पर भी लेके आने की व्यवस्था है सीवरेज की।
क्या लगता है नगर पालिका अध्यक्ष बीजेपी का होगा?
बिल्कुल बीजेपी का होगा ये तो, मतलब इसमें कोई दुराय ही नहीं है।
samajwadi party बहुत तेजी से हावी हो रही है, क्या लगता है आपको?
स-, samajwadi party की स्थिति आप देख ही रहे हैं, पार्टी संगठन साथ में नहीं है, लोग पार्टी छोड़ छोड़ करके जा रहे हैं, पार्टी की नीतियों से आहत हैं।
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आने वाले हैं,
राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आने वाले हैं। अब आप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को ला करके हर बार एक जाति विशेष के वोटरों को गुमराह किया जाता है। इस बार वो भी जान रहे हैं कि विकास कहाँ है और देश का भला किस तरफ है। तो हमें
कांग्रेस को लेकर क्या कहेंगे? कांग्रेस का प्रत्याशी
कांग्रेस उधार के वोटरों से फिलहाल अपना चुनाव चढ़ाने का प्रयास कर रही है। चुनाव के अंत तक आते आते शहरी मतदाता पढ़ा लिखा होता है, वो सब जानता है कि हमें किस ओर जाना है। तो जीत भाजपा की होगी और बड़ी जीत होगी। रायबरेली भी अब जल्दी ही कांग्रेस को हट हटा करके बीजेपी के गढ़ में जाना जाएगा।
अब की बार बात की जाए, हमारे साथ वरुण तिवारी जी हैं। वरुण तिवारी जी, देखा जाए त्रिकोणीय मुकाबला है रायबरेली सदर सीट पे, क्या लगता है आपको?
नहीं, मुझे तो नहीं लगता कि त्रिकोणीय मुकाबला है। भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड मतों से जीत होने जा रही है और विपक्ष कहीं है ही नहीं है।
कोई
क्या लोगों का सवाल है कि सीवर पानी की समस्याएं हैं, अभी तक पूरा नहीं हो पा रही है।
देखिए, समस्याएं जो भी हैं वो दूर हो रही हैं, पहले भी होती रही हैं, आगे भी इस हमारी नगर पालिका अध्यक्षा बनती हैं तो वो और अच्छे से जो है विकास कार्य कराएंगी। योग्य, शिक्षित और सभ्य महिला हैं और हमें पूरा विश्वास है कि नगर पालिका बहुत अच्छे से चलेगी और काफ़ी विकास कार्य होंगे।
किया और किस
मैं रायबरेली जनता से अपील करती हूँ कि वो सही कैंडिडेट का चुनाव करें जो आगे चल के उनका क्षेत्र में विकास कर सके, नगर में विकास कर सके, जो अभी तक काम नहीं हुए हैं, अधूरे पड़े हैं या जो उनकी अपेक्षाएं पूरी नहीं हो चुकी हैं, उनको मैं पूरा करने का पूरा पूरा प्रयास करूंगी, ऐसा मैं नगरवासियों से अपील करती
क्या मुद्दे हैं, किन मुद्दों को लेकर के इस बार का चुनाव आप लड़ रही हैं? आज आपने नामांकन भी किया।
हूँ। विकास है और विकास सब, सबका साथ सबका विकास, ये तो हमारा नारा ही है। उसके साथ साथ मैं या नगर की जो भी मूलभूत सुविधाएं जो अभी तक नहीं मिली हैं, सड़क, पानी, बिजली, सौंदर्यीकरण या जो भी आम जनता तक जो भी सुविधाएं नहीं पहुंचती हैं, सरकारी समस्याएं जो है या सरकारी योजनाएं हैं जो जो उन तक नहीं पहुंच पाई हैं, उनको पूरा करने का कोशिश करूँगी। नहीं, बिल्कुल प्लान है, बिल्कुल। अगर आप मुझे लाएंगे तो मैं अपना प्लान बताऊंगी ना।
पालिका अध्यक्ष सीट को लेकर दावे भरने वाली बीजेपी संतुष्ट नजर आते दिख रही है। रायबरेली से नरेंद्र सिंह, Newstrack.